Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to social school. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एरा ऑफ कोलिजन्स। अब यहां से हम जो कहानी आगे बढ़ाने वाले हैं चैप्टर की, बड़ी उतार चढ़ाव वाली है, तो अपनी कुर्सी जो है टाइट पकड़कर बैठना आप लोग, ठीक है। मैंने आपको पिछले वीडियो में एक ब्रॉड पर्सपेक्टिव दिया है कि जो कंटेक्स्ट ऑफ 1990s है, मतलब वो जो टॉपिक है, उस टॉपिक में आपने देखा कि देवर मल्टीपल डेवलपमेंट्स, ठीक है, बहुत सारी चीजें एक साथ हो रही थी जिसने कहीं ना कहीं Indian Politics को शेप किया। पहली चीज जो हो रही थी वो यही हो रही थी कि कांग्रेस जो है 1989 का चुनाव हार जाती है, एंड ऑफ कांग्रेस सिस्टम देखने को मिलता है। अब जब कुर्सी खाली है, आपकी कुर्सी पर तो आप बैठे रहना, जो कुर्सी खाली है तो उस कुर्सी पर बैठने के लिए बहुत सारे लोग आएंगे। तो जो कह सकते हैं कि सिंगल पार्टी डोमिनेंस रहा ना Indian Politics में एक लंबे समय तक, जिसमें स्पेसिफिकली कांग्रेस का जो डोमिनेंस रहा वो 89 के बाद में खत्म होने लगता है। तो 1989 के चुनाव बहुत इंटरेस्टिंग थे। मैं आपको बैकग्राउंड देते चलूंगा। देखो, ऑब्जेक्टिव सिर्फ इतना नहीं कि आप यहां पढ़ लो और आंसर लिख के आ जाओ, ऑब्जेक्टिव इतना है कि आप चीजों को जी पाओ, समझ पाओ, एक आपको बोलते हैं ना अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाए। क्वेश्चन क्या बनेगा वो भी बताते चल रहा हूं मैं आपको कि how the era of coalition government shaped the Indian politics, what were the developments taking place, ठीक है, what were the, uh, what were the results of the elections of 1989। तो आपको कंसेप्ट बहुत अच्छे से समझा दूंगा कि ताकि क्वेश्चन जैसा भी पूछा जाए। अब आप क्लास 12th में हैं तो मैं मान के चल रहा हूं आप इतने मैच्योर हो गए कि सवाल पूछ लो किधर से भी कैसा भी, मैं सब लिख के आ जाऊंगा, उस तरह का कॉन्फिडेंस रखते हो, ठीक है, रखते हो तो आओ चलो समझते हैं चीजों को आगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो please do join the Telegram channel. यहाँ पे आपको सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे कब कौन सा सेशन आने वाला है। साथ ही साथ Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको नोट्स मिल जाएंगे फ्री में, आप डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ, ठीक है। और उसके अलावा क्या है, स्पेशल क्लासेस होती है जो कि एब्सोल्युटली फ्री होती है, जिसमें आप लाइव इंटरैक्ट कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। कभी ज्वाइन करना स्पेशल क्लास। फिर उसी के साथ साथ क्या होता है, बहुत सारे क्विजेस होते हैं, बहुत सारे लाइव पोल्स होते हैं, स्कॉलरशिप एग्जाम्स होते हैं। ये सारे फीचर्स फॉर फ्री आप एक्सप्लोर कर सकते हैं using the code DIGRAJ Digraj, ठीक है, DIGRAJ Digraj. Clear हुआ? चलो तो अब अगर हम आगे बढ़ते हैं तो इलेक्शन से बात करते हैं। इलेक्शन इन 1989, 1989 के इलेक्शन जो थे ना, तो इसमें कांग्रेस पार्टी हारती है, ठीक है। कांग्रेस पार्टी हारती है, उससे ज्यादा दुख ये था कि कोई दूसरी पार्टी जीतती नहीं है। दूसरी पार्टी जीतती नहीं है, इसका मतलब क्या है कि कोई सिंगल लार्जेस्ट पार्टी Emerge होकर नहीं आती है। सिंगल लार्जेस्ट पार्टी जब Emerge होकर नहीं आती है तो अब सवाल ये आता है फिर फिर क्या हुआ, ठीक है, मतलब सवाल ये आता है मन में कि अब जब कोई सिंगल लार्जेस्ट पार्टी नहीं तो सरकार किसकी बनेगी। तो वहां पे क्या होता है, though the Congress was the largest party in Lok Sabha, it did not have a clear majority and therefore it decided to sit in the opposition. क्या कहानी है वो मैं आपको समझाता हूं। फिर नेशनल गवर्नमेंट बनती है तो नेशनल गवर्नमेंट कैसे बन जाती है जब सिंगल लार्जेस्ट पार्टी कांग्रेस के कांग्रेस थी तो, तो नंबर से समझते हैं सारा खेल, ठीक है, सारा खेल नंबर से समझते हैं, लीडर से समझते हैं। इलेक्शंस जो थे कब के इलेक्शंस जो थे 1989।
के। 1989 के जो इलेक्शन थे ना, तो इसमें क्या होता है, चुनाव में सब उतरते हैं। अब सब उतरते हैं तो सब उतरने पे होता है क्या है कि कांग्रेस पार्टी जो एक प्रबल दावेदार थी, कांग्रेस प्रबल दावेदार क्यों थी, वाई, ठीक है, कांग्रेस प्रबल दावेदार इसलिए थी, समझना अच्छे से, क्योंकि कांग्रेस पिछला जो इलेक्शन था, पिछला मतलब 1984 का जो इलेक्शन था, 1984 के इलेक्शन में प्रचंड बहुमत के साथ जीतती है। कितनी पढ़ाया था अभी मैंने, 415 सीट्स के साथ जीती थी, 415 सीट्स के साथ जीती थी। तो इस कारण से कांग्रेस एक प्रचंड बहुमत से जीती है। लेकिन यही कांग्रेस, यही कांग्रेस जब आप बात करेंगे कौन से इलेक्शन की, यही कांग्रेस जब आप बात करेंगे नाइनटीन, 1989 के इलेक्शन आते आते बहुत सारे चैलेंजेस से जूझ रही थी, ठीक है, चैलेंजेस से जूझ रही थी। क्या चैलेंजेस से जूझ रही थी? तो देखो 1989 के इलेक्शन में पता है Rajiv Gandhi was a good leader, लेकिन उनके सामने बहुत सारे चैलेंज थे। क्या कि पंजाब में जो रॉन्ग्स हुए, ठीक है, पंजाब राइट्स जो हुए थे, तो उसका कहीं ना कहीं दिखती बात है दामन पे दाग तो लगी जाता सरकार के। तो क्या लिख सकते हो, पंजाब वाला जो इशू था, पंजाब के बाद में जो तमिल इशू चल रहा था, श्रीलंका से जो हमारे रिलेशंस, अब जैसे इंडियन पीस कीपिंग फोर्स को डिप्लॉय करना, कुछ लोग बोलते सही था, कुछ लोग बोलते गलत था, तो इस तरह से तमिल वाला एक इशू चल रहा था। तमिल वाले इशू के बाद में क्या नॉर्थ ईस्ट में समस्याएँ, नॉर्थ ईस्ट में समस्याओं के बाद सबसे बड़ा क्या है, तो जो स्कैंडल था, ठीक है, कौन सा स्कैंडल, बोफोर्स स्कैंडल, तो करप्शन के चार्जेस भी लग रहे थे। तो इन सारी चीजों के चलते क्या, इन सारी चीजों के चलते कांग्रेस की छवि धूमिल हो गई थी, ठीक है, कांग्रेस की छवि धूमिल हो गई थी। ये जो लैंडस्लाइड विक्ट्री कांग्रेस ने जीती थी ना, तो ये लैंडस्लाइड विक्ट्री जो है लग नहीं रहा था कि बचा पाएगी यहाँ पे, ठीक है, ये सब कुछ तो चल ही रहा था। इसके पैरेलल में अगर आप देखोगे तो इसके पैरेलल में विश्वनाथ प्रताप सिंह, वीपी सिंह जो थे, तो वो एक समय पे जो क्या हुआ करते थे, कांग्रेस के मिनिस्टर हुआ करते थे, उन्होंने मिनिस्टर अपनी मिनिस्टरशिप से रिजाइन करके राजीव गांधी के जो एक क्रिटिक थे, उस राजीव गांधी के अगेंस्ट में आवाज उठा के एक मोर्चा बनाया, उन्होंने एक पूरा ग्रुप बनाया नेशनल फ्रंट, ठीक है। तो वीपी सिंह जो थे यहाँ पे, वीपी सिंह क्या हो रहे हैं, प्रबल दावेदार बनके तैयार हो रहे थे, तो वीपी सिंह ने नेशनल फ्रंट बनाया, ठीक है, वीपी सिंह ने नेशनल फ्रंट बनाया। नेशनल फ्रंट में कौन थे, तो वीपी सिंह ने एक तरह से कह सकते हो कि जनता दल पार्टी बनाई, अपनी जनता दल पार्टी बनाई, उसके उसी के अंदर और भी जो रीजनल पार्टीज थी, तो एक अलायंस था नेशनल फ्रंट का। तो वीपी सिंह ने इन सबको जोड़ा। अब चुनाव में कौन था, राजीव गांधी वर्सेस वीपी सिंह थे, ये क्लियर था। अब लेकिन होता क्या है कि जब चुनाव के परिणाम आते हैं तो परिणाम ऐसे आते हैं, रिजल्ट जो निकल के आते हैं, ठीक है, रिजल्ट जो निकल के आते हैं, एक एक चीज समझते चलना, हाँ, तो ये पूरी कहानी का इधर ये जो भी संघर्ष चल रहा था उसका रिजल्ट जो निकल के आता है, तो रिजल्ट कुछ ऐसा निकल के आता है कि रिजल्ट में आपको ये देखने को मिलेगा, कांग्रेस जो थी, कांग्रेस सिंगल लार्जेस्ट पार्टी की तरह 197 सीट्स के साथ में कांग्रेस जो है तो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है, लेकिन ये 197 फिगर अपने आप में पर्याप्त नहीं है कि सरकार बन सके। जनता दल आपको सपोर्ट देगी नहीं, क्यों? क्योंकि जनता दल जो है तो जनता दल अपने आप में आपके अगेंस्ट में खड़ी थी। बीजेपी से सपोर्ट लेने जाओगे, बीजेपी सपोर्ट देगी नहीं कांग्रेस को, ठीक है, लेफ्ट फ्रंट सपोर्ट देना नहीं चाह रहा था। अगला जो ये फर्स्ट पार्टी थी, सेकंड लार्जेस्ट पार्टी जो थी वो जनता दल थी, ठीक है, Janata Dal in the sense कि नेशनल फ्रंट जो था ना, Janata Dal in the sense national front, तो नेशनल फ्रंट जो था वो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी थी with how many seats, with lovely seats 143, ठीक है, 143 के साथ में जनता दल जो थी वो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी थी। लेकिन सरकार कांग्रेस बना नहीं सकती थी, कांग्रेस के पास क्लियर मेजोरिटी नहीं थी। जनता दल सेकंड लार्जेस्ट पार्टी थी तो उसके पास भी उतना नंबर नहीं था कि वो सरकार बना सके। तो यहाँ पे क्या होता है, जनता दल को सपोर्ट मिल जाता है, जनता दल को सपोर्ट मिल जाता है किस किस का, बीजेपी का, और बीजेपी के साथ साथ किसका मिलता है, लेफ्ट फ्रंट का, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया वगैरह का मिल जाता है। तो ये सबका सपोर्ट लेके क्या है वो 143 से 272 प्लस पहुँच जाते हैं। कौन? जनता दल नेशनल फ्रंट के लोग वीपी सिंह पहुँच जाते हैं। और इस तरह से सरकार जो है कांग्रेस को एक, मतलब सर, कांग्रेस की जो गवर्नमेंट थी कोने में बैठ गई थी और पावर में कौन आ गए। देखो जनता दल से ज्यादा सीट थी कांग्रेस के पास में, लेकिन क्या होता है कि, कि कोलिजन का यही तो नेचर है कि दो अलग अलग लोग जो कम सीट्स वाले उन लोगों ने मिलकर क्या कर लिया, एक वो मेजोरिटी फिगर अचीव कर लिया तो उनकी सरकार बन गई। समझ पा रहे हो पॉलिटिकल डेवलपमेंट क्या है, क्लियर हुआ? ये देखना चाह रहे हो, स्क्रीनशॉट लेना चाह रहे हो तो ले लो, तो आपको पिक्चर समझ में आएगी। आगे की कहानी क्या है अब, तो ये सब कुछ देख लिया, समझ में आ गया, ठीक। तो अब आगे जैसे अगर आपको मैं बताऊँ, समझाऊं चीजों को, तो ये रहा देखो, national front form the government. How, तो मैंने बता दिया नेशनल फ्रंट जो था, तो national front under the leadership of VP Singh, ये रहे वीपी सिंह। तो बीजेपी और लेफ्ट फ्रंट वगैरह का सहारा लेकर उन्होंने क्या कर ली, सरकार बना ली। तो national front which itself was an alliance of Janata Dal and some other regional parties received support from two diametrically opposite political groups. तो देखो यहाँ पे यही तो खेल होता है राजनीति का कि कम्युनिस्ट पार्टी एक लेफ्टिस्ट पार्टी है, एक्सट्रीम लेफ्टिस्ट पार्टी हो गई, बीजेपी जो कि एक एक्सट्रीम राइटिस्ट पार्टी थी, दोनों अलग अलग घरों से आती हैं, दोनों अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट से आती है, मतलब दोनों का आइडियोलॉजिकल बेस बिल्कुल अलग है, लेकिन दोनों को ही कांग्रेस को क्योंकि रेस से बाहर करना था, तो रंबल रेस, वो देखा तुमने मैच होता है ना, रंबल, रंबल रेस होता है शायद, रंबल रेस ही कहते हैं उसको, जिसमें सारे बॉक्सर्स जो रेसलर्स होते हैं एक साथ उतर आते हैं मैदान में। तो उन्हें पता है आखिरी में कोई जीतेगा कोई एक ही, लेकिन दोनों कभी-कभी एक साथ आके तीसरे को बाहर फेंकते हैं। वही हुआ, उन्हें दिख रहा था क्या बीजेपी और लेफ्ट फ्रंट को कि अगर हम जनता दल को सपोर्ट दे देंगे, मतलब नेशनल फ्रंट को, वीपी सिंह को सपोर्ट दे देंगे तो वीपी सिंह की सरकार बन जाएगी और इससे कांग्रेस ऑटोमेटिकली बाहर हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको समझना होगा क्या होता है कि बीजेपी और left front were like this, ठीक है, BJP and left front to the national front, इनका क्या कहना था, हाँ बन जाएगा। तो इस तरह से उन्होंने बोल दिया कि हम सपोर्ट दे रहे हैं, तुम सरकार बनाओ, सरकार बन गई। And on this basis the national front formed a coalition government, but the BJP and left front did not join this government, ठीक है। तो बीजेपी और लेफ्ट फ्रंट ने क्या बोला कि हम, हमें कोई वो नहीं चाहिए, पद नहीं चाहिए, हम तो तुम्हें सपोर्ट दे रहे हैं, जाओ बना लो सरकार, ठीक है। तो सरकार बनाई भी, कब बनाई, 1989 में सरकार बनती भी है, लेकिन 89 से 1990 तक ही चलती है। फिर क्या होता है, फिर जैसे मैं आपको एक पॉलिटिकल डेवलपमेंट बताता हूं इस टाइम पीरियड में कि रथ यात्रा चल रही थी, जब आगे आप डिमोलिशन ऑफ बाबरी मस्जिद पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगा। तो जिन्होंने सपोर्ट दिया था, जैसे बीजेपी से किसने सपोर्ट दिया था, लाल कृष्ण आडवाणी उस समय पे टॉल लीडर थे, ठीक है, और लेफ्ट फ्रंट जो कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर थे वो कौन थे, बासु जो थे, ठीक है, क्या नाम था उनका पूरा, ज्योति बासु, ठीक है। तो ज्योति बासु जो थे उन लोगों ने सपोर्ट दिया था, लेकिन अब होता क्या है कि वो रथ यात्रा में क्या होता है कि नेशनल गवर्नमेंट लाल कृष्ण आडवाणी को ही अरेस्ट कर लेती है। तो उन्हें लगता है यार हमने तुम्हें सपोर्ट दिया, तुम हमें अरेस्ट कर रहे हो। तो इस तरह से क्या है, बीजेपी अपना सपोर्ट हटा, हटा लेती तो वीपी सिंह की सरकार गिर जाती है।
अब वीपी सिंह की यहां सरकार गिरती तो एक और इंटरेस्टिंग इंसिडेंट बताता हूं मैं आपको। अगले चुनाव 1991 में होंगे। अब वही है कि अब सरकार गिर गई, किसी और में अगर दम है तो बना दो, सपोर्ट मेजोरिटी दिखा दो। तो अब क्या होता है कि जनता दल के ही एक लीडर थे चंद्रशेखर, मतलब नेशनल फ्रंट के ही एक लीडर थे चंद्रशेखर। तो इन्होंने क्या किया, चंद्रशेखर ने जनता दल सोशलिस्ट बना के, मतलब उन्होंने नेशनल फ्रंट से अपने आप को बाहर निकाल के अपने साथ कुछ साठ चौसठ एमपीज को साथ ले गए, कांग्रेस से सपोर्ट ले लिया, कांग्रेस से सपोर्ट लेके उन्होंने फिर सरकार बना दी उनकी, ठीक है। तो अब क्या है, कांग्रेस ने सोचा कि अच्छा बीजेपी और लेफ्ट फ्रंट ने मेरे साथ धोखा किया था तो मैं अब इनके साथ धोखा करता हूं। तो कांग्रेस ने फिर वो जो चंद्रशेखर अपने साथ कुछ एमपीज को लेके आए थे तो उनसे मिलकर फिर एक चंद्रशेखर की सरकार बन जाती है। लेकिन चंद्रशेखर की सरकार भी ज्यादा दिन नहीं चलती, कुछ ही महीने चलती है, कांग्रेस वहां से अपना सपोर्ट हटा लेती है। तो फिर अब ऐसी अनस्टेबिलिटी में जो मैं बता रहा हूं ना कि वो मेजोरिटी फिगर किसी एक के पास नहीं था, जब किसी को नहीं मिल पा रहा है तो फिर मिड टर्म इलेक्शन हुए। वो जो मिड टर्म इलेक्शन होते हैं तो फिर उसमें आगे और कहानी बदलती चली जाती है। पीवी नरसिम्हा राव जो है, राजीव गांधी का इलेक्शन कैंपेन में ही क्या हो जाना, मृत्यु हो जाना, उससे क्या है कहीं ना कहीं कांग्रेस को एक थोड़ी ऐसी मेजोरिटी मिलती है कि दूसरे का सपोर्ट लेके वो सरकार बना लेती है, तो फिर वो सब्सिक्वेंट ऐसे डेवलपमेंट्स होते चलते जाते हैं, ठीक है। वो हम पढ़ेंगे आगे और मैं आपको जब सारे लीडर्स के बारे में बताऊंगा तो वो political story, history, political history भी सुना दूंगा। समझ में आया? तो इस तरह से क्या है नेशनल फ्रंट जो है, और या फिर कह सकते हैं era of coalition जो है, तो आप देख रहे हैं कितनी उठापटक होती है, इसके साथ जोड़ा उसके साथ हटाया। तो नेशनल फ्रंट वीपी सिंह वाला था, नेशनल फ्रंट के बाद आगे क्या पॉलिटिकल डेवलपमेंट होगा वो भी बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। तो era of coalition में आपको क्या देखने को मिला क्लियर कट कि कांग्रेस का डिक्लाइन हो गया। नेक्स्ट टॉपिक जो आपका डिक्लाइन ऑफ कांग्रेस, उसमें हम यही पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। मैं उम्मीद करता हूं चीजें यहां तक क्लियर हैं। अभी के लिए stay connected, keep learning, signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.